शेर के बारे में कुछ रोचक बाते No.1 शेर का वैग्यानिक नाम पैंथेरलियो है No.2 विश्व के सबसे ज़्यादा शेर अफ्रीका महादवीब के तंजानिया देश में पाए जाते हैं No.3 जंगली शेर वर्तमान में उपसहारा अफ्रीका और एशिया के वनों में पाए जाते हैं No.4 भारत में मध्यप्रदेश के विंध्याचल जिला के रिवा और सतना के आसपास के क्षेत्र में सफेद शेर पाए जाते हैं No.5 वर्तमान समय में हमारे भारत देश में लगभग शेरों की कुल संख्या 800 के उपर है No.6 शेर द्वारा बनाए गए नियमों का पालान समूह के सभी सदस्यों को मानना पड़ता हैं नहीं मानने पर शेर उन्हें अपने अनुसार दंद देता है No.7 अठारवी शताबदी के अंच से पूरी दुनिया में शेर को चडिया घर में प्रदर्शन के लिए रखा जाने लगा इससे इनकी प्रजती खत्रे में आ गई No.8 शेर जंगल में लगभग 12 से 15 सालों तक जीवित रह सकते हैं मगर पालतू और चडिया घर में उसका जीवन काल 20 वर्षों के उपर देखा गया है No.9 व्यसक नर्शेर के शरीर का वज़न आम तोर पर 180 से 250 किलोग्राम और मादा शेर का वज़न 120 से 180 किलोग्राम तक होता है No.10 एक शेरनी के कैना इन दात आठ से मी लंबे होते हैं जिन से वे बड़े शिकार को भी कीच कर गला गोट कर मार सकता है No.12 परंतु एक नर्शेर की तुलना में मादा शेरनी कमजोर और हलकी होती है No.13 नर्शेर की गर्दन पर धेर सारे बालों का कवच होता है No.14 शेर की दहार बहुत ही विशिष्ट प्रकार की होती है ये गहले लंबे गर्जन से शुरू होकर छोटे छोटे गर्जन की श्रिंखला के बाद उत्पन की जाती है No.15 रात में शेर के दहारने की ध्वनी जो 8 किलोमीटर दूर तक से सुनी जा सकती है No.17 शेर 80 किलोमील प्रती घंटा की रफ्तार से दोड सकते है No.18 शेर ज्यादा तर जंगल में अपने समूह के साथ रहते है उनके समूह को प्राइट के नाम से जाना जाता है सफेद शेर के बारे में कुछ जानकारी No.19 शेरो के एक समूह में अमूमन 5 से 25 शेर तक हो सकते है शेरो के समूह में शेर नी और शावक भी होते है No.20 नील मगरमच एक मात संपेत्रिक शिकारी है जो शेर का शिकार कर सकता है No.21 जबकि इसके विपरीट शेर भूमी पर भूमने वाले मगरमच को मारने के लिए जाने जाते है No.22 शिकार करने का काम केवल मादा शेर ही करती है नर शेर नहीं नर शेर तो केवल शिकार को भेरने का मा करते है नमबर 23 शेर आमतोर पर बड़े जानवरों का शिकार करते हैं जिसमें मुख्य रूप से जंगली बीस्ट, इंपाला, जेबरा, भैंस और अफ्रीका में वार्थोग और नील गाय, जंगली बोर और भारत में हिरन की प्रजातियों को शिकार करते हैं नमबर 24 शेरों को बड़े पैमाने पर पानी में बड़ी मचलियों का शिकार करते हुए भी देखा गया हैं मादा शेरनी के बारे में कुछ जानकारी नमबर वन नर शेर तीन साल की उम्र में परिपक्व हो जाता हैं और एक मादा शेर लगभग चार साल की उम्र के बाद प्रजनन के लिए तयार हो जाती हैं नमबर टू एक जोड़ा एक दिन में तीन से चार बार संभोग कर सकता है नमबर फ्री शेरनी भी जब उश्मित होती है तो वह एक से अधिक शेरों के साथ संभोग कर सकती है नमबर फोर मादा शेर के गरभधारन की अबधी लगभग 110 से 120 दिनों की होती है नमबर फाइव शेरनी अपने बच्चों को गुपा बना कर उसमें जन देती है नमबर फ्री शेरनी एक गरभधारन समय में एक से चार शावकों के समूह को जन दे सकती है नमबर सेवन शेर के निन्हे बच्चों को शावक कहा जाता है No.1 शावक का वजन जन्म के समय 1.5 kg से 2.5 kg तक होता है No.9 शावक की आँखे जन्म के लगभग एक सप्था के बाद खुलती है No.10 शेर के बच्चे लगभग 3 सप्था के बाद चलना शुरू कर देते है नमबर 11 शावक अपनी मां का दूद 6 से 7 महीने के बाद पीना छोड़ देते हैं नमबर 12 लगभग 85 प्रतिशत शावक शिकारियों के हमले के द्वारा या भूक और गीदर, हाइनाक तेंदुए और सांपों के द्वारा शिकार हो जाने के कारण 2 साल की उम्र से पहले ही मर जाते हैं नमबर 13 ज्यादा तरमादाएं तब तक प्रजनक नहीं करती, जब तक उनके शावक परिपक व्या मर न जाए नमबर 14 दिन भर में शेर लगभग 15 से 17 घंटे सोने में बिता देते हैं अगर आपको शेर के बारे में और भी जानकारी चाहिए तो चैनल को सब्सक्राइब करें